देश की 80 करोड़ से अधिक आबादी को खाना सुनिश्चित करने के लिए बने खाद्य सुरक्षा कानून के लागू होने की गति धीमी नजर आ रही है। इतना ही नहीं, जिन 11 राज्यों में इसे लागू करने के दावे किए गए हैं, वहां भी ये अपने मानकों पर पूरी तरह खरा नहीं उतर रहा है। विभिन्न राज्यों के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक में खाद्य मंत्री रामविलास पासवान ने राज्यों से इसे लागू करने के लिए प्रक्रिया में तेजी लाने की मांग की है। असल में जुलाई 2013 में शुरू किए गए खाद्य सुरक्षा कानून को देश भर में तीन सौ पैंसठ दिनों के अंदर लागू करना था, लेकिन इसकी समय सीमा को पहले ही दो बार बढ़ाया जा चुका है। मार्च 2015 तक इस कानून को सभी राज्य सरकारों को हर हाल में लागू करने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही ऐसा न होने की स्थिति में खाद्य मंत्री ने राज्यों को कड़ा संकेत भी दे दिया है।
एक तो क्या कहते हैं कि ये है कि उन राज्यों से कहा गया है और नहीं तो चेतावनी भी दी गई है उन लोगों को कि आप यदि नहीं करते हैं, और इन लोगों को भी कहा गया है कि आप मार्च तक क्या कहते हैं कि नहीं आप करेंगे तो बीपीएल और जो है अंत्योदय को तो हम नहीं छेड़ेंगे, लेकिन जो APL वाला मामला है तो फिर APL को क्या कहते हैं कि आपको चूँकि APL में भी सब्सिडाइज रेट पर मिलता है तो फिर उसको जो है जो एमएसपी प्राइस है उस पर क्या कहते हैं कि आपको खरीदना पड़ेगा।
खाद्य सुरक्षा को लागू करने के लिए पहले पात्र परिवारों की पहचान की जानी है, लाभार्थियों और अन्य डेटाबेस का डिजिटाइजेशन करना है और पारदर्शिता पोर्टल और शिकायतों के निपटारे के लिए एक मंच बनाना है। अब जबकि विभिन्न राज्य सरकारों ने केंद्र सरकार को अपनी परेशानियों से अवगत करा दिया है, ऐसे में ये काफी मुश्किल लगता है कि बचे हुए तीन महीनों में सभी राज्य सरकारें खाद्य सुरक्षा कानून को लागू करने में समर्थ हो पाएंगी। कैमरा पर्सन प्रमोद नेगी के साथ अभिषेक झा, DD News, दिल्ली।